नमस्कार, आज हम आपको दिखाने वाले हैं कोटखावदा चाकसू में सचिन पायलट के लिए और किसानों की महापंचायत के लिए जो तैयारी की यहाँ की गई थी उनके बारे में। उससे पहले मैं आपको बता दूं, राजस्थान की राजनीति आज अलग ही मोड़ पर है। एक समय वो था जब माननीय सचिन पायलट राजस्थान के कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष थे। उस समय जब भी कहीं सभाएं आयोजित की जाती थी, जब भी कहीं किसी भी मामले को लेकर, किसी भी मुद्दे को लेकर राजस्थान में सभाएं या आंदोलन किया जाता था तो सभी वरिष्ठ नेताओं, युवा नेताओं एवं पार्टी कार्यकर्ताओं को मौका दिया जाता था, उनको स्टेज पर बुलाया जाता था और सभी का सहयोग लिया भी जाता था और किया भी जाता था। लेकिन आज राजस्थान की राजनीति में कुछ एक ऐसा नया मोड़ आया है जिसमें आपने देखा होगा जब राहुल गांधी राजस्थान में किसान महापंचायत को लेकर सभा को संबोधित करने के लिए आए तो वहां पर आपने देखा सचिन पायलट को मंच से नीचे उतार दिया गया। एक सभा में उनको बोलने का तक का मौका नहीं दिया गया। आखिर ऐसा क्यों? इतना जल्दी राजनीति में परिवर्तन कैसे आ गया? कहा जाता है राजनीति में कोई किसी का नहीं होता है, पर इस बात को बिल्कुल साबित करते हुए यहाँ पर कांग्रेस के दो गुट आपस में नजर आ रहे हैं। आपने देखा होगा कि कैसे सचिन पायलट को जब ट्रैक्टर रैली राहुल गांधी की हुई थी और जो मंच से जो राहुल गांधी लोगों को संबोधित कर रहे थे, उस समय पायलट को मंच से नीचे उतार दिया गया। अगर ऐसा क्यों किया गया? क्या हकीकत में ही सचिन पायलट के साथ कांग्रेस का एक निश्चित गुट दुर्व्यवहार कर रहा है? क्या पूर्व उप मुख्यमंत्री और पूर्व पीसीसी चीफ को इतनी भी तवज्जो नहीं दी जाती है कि उनको मंच पर भी खड़ा रहना सही नहीं समझा, उनको मंच से नीचे उतार दिया गया। उसके बाद जो कार्यकर्ता हैं और वहाँ पर जो किसान आए हुए थे वो तो किसी सरकार का हिस्सा नहीं थे, तो उन्होंने तो सचिन पायलट का सपोर्ट किया था। वहाँ पर सचिन पायलट जिंदाबाद के नारे लगे। हालांकि सभा को संबोधित पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी कर रहे थे, लेकिन आप देख सकते हैं जनता में किस नेता का किसके लिए कैसे प्यार है। और एक गुट जो पायलट की क्षमता, छवि को छुपाना चाहता था, उसको वहाँ की आम जनता एवं किसानों ने आवाज़ बनकर उठाया। वहाँ पर पायलट जिंदाबाद के नारे लगे, हूटिंग होने लगी। वो आपने पूरा देखा भी होगा, सुना भी होगा, आखिर ऐसा क्यों? और उसके बाद जब सचिन पायलट ने चाकसू में किसान महापंचायत का जब आयोजन का ऐलान किया तो उसमें प्रदेश के मुख्यमंत्री, प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष और प्रदेश के प्रभारी तीनों को आमंत्रित किया गया था। उसके बावजूद भी वो इस सभा को संबोधित करने नहीं आए। क्या ये किसानों की महापंचायत रैली नहीं थी? क्या इसमें उनको अपना कोई निजी स्वार्थ नजर आ रहा था? अगर ऐसा क्या कारण था कि वो यहाँ पर सभा को संबोधित करने के लिए नहीं आए? क्या वो पायलट से इतने खफा हैं कि उसकी वजह से वो आम लोगों से भी नहीं जुड़ना चाहते हैं? एक तरफ कांग्रेस की अलग धारणाएं बनी हुई हैं, एक तरफ कांग्रेस का जब एक व्यक्ति आज राजस्थान में किसानों की आवाज़ बढ़ रहा है तो उसको भी दबाया जा रहा है। आखिर ऐसा क्यों? इस विषय में आपकी क्या राय है और आपको क्या लगता है और आप क्या सोचते हैं उसके बारे में हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आखिर राजस्थान की राजनीति आगे चलकर क्या मोड़ लेगी और इसका आगे निर्णय क्या रहने वाला है। नमस्कार, आप देख रहे थे Samvad news network. Please channel को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। धन्यवाद।